कि जहीं दोस्तों क्या हल चाल मेरा नाम है सचीन और गाइज आज की वीडियों सीखेंगे कि हम किस प्रकार से सिटी एक्ष नेज़ार इन या इट जार इन के अंदर टोन एडिट कर सकते हैं तो गाइज टोन एडिट करने के पूरे फंक्शन आज जानेंगे स्टेप बाइज क lleate CityEx 9000 के अंदर आपको मिलता है तीन स्टेप में किसीवी टोन को मोडिफाई सिस्टम ओ स्टूप का इसके आज मैं आपको तीन चरहले अगा सब करना है तो उसमें गाइज जो एफ्यक्ट लगेंगे वह आपके दूसरे चरण में लगेंगे उर इसके साथ ही गाइज अगर आपने पूरे कीबोर्ड का इफ्यक्ट लगाना है जिस प्रकार से वारा डिले रहता है रिवर्ब रहता है यह पोरस रहता है तो हमारा तीसरे आपको मिलते हैं तीन प्रकार के एडिट सिस्टम फस्ट में हमारा टोन मोडिफाई सेग्ड में लेर टोन मोडिफाई और थर्ड में पूरक की बोर्ड के साथ ही उसका साउंड मोडिफाई सुगाई देखिए अभी हम फस्ट चैनल में जाएंगे तो पहले स्टैप में को मोड़िफाई कर सकती हो फीलाल उदारन के लिए've 103 लिए तो आब हम इसको मोडिफाई करेंगे तो इसकी जगाहम जैसे इसको हम स्टम में मोडिफाई करेंगे तो इसका एक अलग टोन बनेगा जो हमारा किसी और नंबर में सेफ होगा यह हमारे टोन वैसा कि वैसा ही रहेगा तो इसमें हमारा आता है फंक्सन अब गाई देखिए आपर फंक्सन का बंद दिये तो गया है लेकिनि इसके दो सिस्टम निकलता है और जब आप इसको लों टाइम करते हो तो वमारा वोड़िफाई सिस्टम या फंक्सन निकलता है अब देखिं हम फर्स्टम में जाने के लिए सबसे पहले आपको एक टोन ले इसे आप अपने इसाफे किसी भी कैटेगोरी की टोन लेशाई कि तो मैं ले यहांगे सबसे वहले function को long time press करेंगे यानि दुबा कर रखेंगे तो हमारा देखी यहां पर आता है attack time अब गाइस attack time में क्योंगा कि आपको tone का response कितना फास्ट चाहिए वह आपका इस step में आएगा कि अभी आगर में इसको बढ़ा देता हूं तो मेरा sound कम हो जाता है अगर मैं इसको एकदम कम कर देता हूं तो यह देखिए इसमोज एकदम फास्ट आएगा और जब आप इन दोनों को एक सास्ट करते हो तो अपका default आजाता है अगर आपको परसानी आई कि आपने कितने नंबर में एले था सुकाइज आप इन दोनों को प्रेस करें प्लस मानिस आपका default में आ जाएगा जैसे मेरा 64 default है तो हम इसको थोड़ा सा बढ़ा के देखिए देखिए सुब इस बढ़ाना तब है जब आपको लगए क्या को किसी टोन का जो। रिस्पोंस टाइम हो कम सचिए यानि जैसे हमारी मूरी होती है मूरी को बजाते है कि तो हमारा जो लोंग टाइम का जो स्वहता थीमत चाहिए होता है तो हम इसका अटेक टाइम थोड़सा बढ़ा कि देखेते हैं आप चलेंगे रिलीज excel में तो कितनी दो गुजिना चाहिए या कितना साउम्ड husband आजफनाग तो मैं थोड़सा बढ़ा के दिखाते हूं जबोड़ टाइम लगा और जाद हो गया और और हो गया अब मैं इसको बिल्कुल कम कर देता हूँ तो होगा क्या जैसे मैं कीज छोड़ूँगा तो साउंड भी बंद हो जगा यह देखे बढ़ाके देखते हैं सुकाई जी हमारा लीज टाइम आता है तो आगर हम इसको बिल्कुल कम कर देता है मेरे कीज को छोड़ने के साथ साथ इसका साउंड भी बंद पड़ जाता है तो यह हमारा लीज टैमे आता है इसको आप इस प्रकार से सैट करना जिस प्रकार से आप अपना टोन उमोट ही करना चाहते हो हिसके बाद आता हमारा कटो टॉन को तीखा या मोटा करता है देखे आघी होगी और ये दम से पतली हो कि आगे सbacks को सूनकर एडिble एडिड सकते हो यह विजाए सेम है एस मोटा और एक दम से तीखा जितना हाई करको उतना साउंड तीख हो जाएगा तो आप इसको भी नोर्मल रख सकते हो इसके बाद आता है हमारा गाइस बाइब्रेटो अब बाइब्रेटो में क्या होगा अगर हम इसमें एंटर करेंगे यहां पर लिखाएगा बाइब्रेटो के लिए ज्यादा बैतर रहता है जिसमें आपको जैसे हमारा क्रंपेट होता है कि अब गाइस देखिए मैं डेट में जाता हूं मैं थोड़ा सा डेट बढ़ा के दिखाता हूं इस एक दम से काम पर आइट ओन अब मैं इसको कम देता हूं और काम पर है डेफ्थ में आपका थोड़ा कंपन आता है रेट में भी तुम्हें इसको डेफॉल्ट करता हो फिलाल रेट रेट इसका रेट होता है जो जो आपके साउंड को थोड़ा और मोड़ कर देता है और जो आपका साउंड में जो कम पर आदा वा उसका डेले की तरह चाहिए वह आपको यहां पर एडिट करने के लिए लिए और टाइप गाईस आपको पुछ भी रख सकते हो यह आप अपने टोन के साफ़ से सेट कर सकते हो तो चाह नंबर से पर एकज़िट आएंगे ती साथ सूर और सब्सक्राइब गाईस पूरा जमन्टलब इसका जो आफ यंवडान 15 को झाही को श्काद फिर से अलग से यहाँ आपने पड़ेंगे कि आपके साथ स्वहर होते हैं लेकिन घाइज 12 होते वैसे अब साथ इसमें अपके में सवहर होते हैं यहां से लेकर गाईज यहां तो फूरा श्टेप होते हैं हर हर्मोन या किसी भी में होता है आप थे जब पड़ेंगे तो आपको पतलग जाएगा बारा होते हैं यानि आपका एक स्टैप यह है स्टैप को यहां से वहां उठाके रखता है अब जैसे देखिए अभी मेरा साउंड यहां पर है जो एक मानने सकता हूं आग मेरा यहां से उठाके यहां यह आप अ अपने हिसाआ योडिफाइ कर आपको कवी पहल नीए हो साथ इसको मैनिस में करिए अगर आपको तीख का साउंद ऐसको प्लस में करये मौग आज हैंक वोले वौलीम आपके टोन का साउंड कितला है इतना वह आप अपर सिंगल थोन का मोडिकाई करें तो यहां से वोलिम सेट केजिए इसके वाद आगे जाएंगे वैलिशिटी सेंस आपके कीज के प्रेस के साफ से सेट होता है आप इसको नोलवल ही रख सकते हो इसमें ज्यादा कुछ छेड़ने की बात भी नहीं है तीन नंबर से आगे जाएंगे तो रिवाव सेंड कि आपको अपने साउंड में किस प्रकार है और नोर्मल में गाइज देखिए तो यह हमारा रिवाव में आता है और कॉर्स में गाइज इसमें आपका क्योंगा कि आपके टोन का जो साउंड है वो ट्रिपल लिया और सेनी गाइज ग्रूप टाइप लगेगा यह आपको उस टोन में ज्यादा अच्छा लगेगा ज अधर मुनिया जैसे आपको किसी स्ब्समें को इडिटे अजاعले आपको शींगर जैसे नागीं तो तक उसमें शाको को से यानी थोड़ेेक्ट देदे देता है कि सुनने वाले की आपका टोन डक धर कर है यह आपको तो ज्यादा पता लगेगा जब आप प्यानो एडिट करोगे तो आपको पॉरस का इफेक्ट क्याता है पता लग जाएगा तो फिलाल मैं इसको रहने देता हूं इसके बाद हम आगे चलेंगे डिले तो डिले गाई सबको पता होगा लुग और बैग्नाउं देखेक्ट रहता है यह डिले रहता है अब जब आपका इतना टोन बन जाए उसके बाद आपने क्या करना है कि 6 नंबर से यहां से प्रेस करना है तो आपको पुछे का एग्जिट और यहां से यह लिखना है इसके आप पूछे का राइट तो आपने प्रेस करने अगर अपने टोन लग से बनाने का अब गाई सेकंड आता है हमारा लेर सिस्टम में अब देखिए मुझे यह टोन बनानी थी क्या डिए आप है तो काई यह मेरा फर्स्ट है पूरा हो चुका है अब सेकंड हमारा आता है कि टोन लेर का टोन लेर में क्योंकर घर्जैसे मैं देखिए इसमें श्ट्रिंग आ रही है और मुझे लग रहा है कि मेरा स्टिंग का जो साउंड है थोड़ा है यानि जाद है तो मैं कि करूंगा गाइज देखिए अब सब्सक्राइब क्या करेंगे हम मिक्सर के बन को प्रेस करके रखेंगे लोंग टाइम में तो प्रेस करके रखा इसका यहां पर आता है पार्ट ओन तो हम दो नुमर से निचे आएंगे तो यहां पर लिखाएगा बोलियम अब देखिए बोलियम में ध्यान देना थोड़ा सा तो बोलियम गाइज वन टू थ्री अगर आप स्प्रेट करते हो तो प्रेस करता हूं हमार अयहां से दिद लेडर टौन बन चुक है हम ने घर्डिं McMagasm अभी लेर्की अदिक होई है है मेरा सिंगल टॉन था था मैने लिर दैस किया दोसुत ईसनबर डायल कियाओ मैरा सेकंड देखिए यहां पर ले राज चुका है 233 अब इसमें हम गाइज दीसरी टोन भी डालेंगे अगर हमने कोड प्ले करने हो तो कि अब दिखिए मेरा कोड यहां पर यहां पर यहां पर यह वाला नहीं चीए मुझे अलग फोड चीए तो मैं कि करूँगा यहां पर स्प्लिट कपन दिये गया है अगर आप ध्याद देंगे तो यहां पर मैं प्रेस करूँगा उसके बाद मेरा एक आठसो बत्र नम्बर में गाईज एक बर्ड वाला कोड है जो मैं हमेशा यूज करता हूँ देखिए ओटमेटिक मेरा वह वाला साउंड यहां से यहां आ गया जैसे मैंने स्प्लिट को प्रेस किया और यहां पर मेरा गाईज तीन स्टेप आ चुका है अब हम क्या करें करेंगे हमारा फ़र्ष्ट बन चुका है कि एक मुन गईज देखिए इतना हो गया अब यह मेरा मोडिवाई हो चुका है तो सबसे पहले गाईज हम इसको किसी बैंक में सेव कर लेंगे ताकि हमारा टोन कहीं अगर गडबड हो जाए तो हमारा टोन से रहे मैंने यहां पर स जीक लिए में अब मिक्सरर को प्रेस कराना है लोंग टैम है फ्टहें रहे गाइज पहले हमने फ़ौक्षिट दंखस्ट किया था व भी लंबे समयी तक अब हमें Americans को भी लोंग प्रेस करना है ना कर से टांक भा일 पर क्रालीम और ते मोलीम इसी देखिए आगर आप यहां तो खाफी सारे आपको यहां फर 123456 लिखके आता है तो हम क्या करेंग गाइज एक या तीन नमबर से हमारा यह पूरा स्लेक्ट होता है जिस प्रकार अभी मेरा यह एक नमर बिलिंग कर रहा है मैं आपको थोड़ा से जूम करके दिखाता हूँ तो गया दिख़र अभी मेरा एक नमर बिलिंग कर रहा है मेंएक किरा और एक नमर पेस्ट कर रहा हूं है 3.4 pandemic कर रहा है अभी पांच चारр तीन दो और एक अब गाई देख looking क्या करना है कि एक नमबर जो आपका वॉलीम है वो आपका में टॉन है जो हमने एकोर्डियन फ्सक्ट में मोड़ी भाई की थी वह मारा वॉलियूम इसका यह है इसको कम कर देता हूं आप देखिए यहां से ती नमर प्रेस करूँगा तुम यहां दूसरी नमर पर आ जाता हूं पुलिंग करते हुए यह मेरा श्ट्रिंग का वोल्यूम जो हमने लेयर किया था अगर मैं इसको कम कर देता हूं तो मेरा श्ट्रिंग का वोल्यूम कम हो चुका है मैं इसको थोड़ा सा मीडियम में रखूंगा ताकि सुनाई विदा दे और यह किसी ओर टोन को भी ना परसान करें इसके वाद हमारा तीन नमर में आगे जाएंगे तो यहां पर थार्ड नमर में फिर से पहुंच आते हैं औ लेकिन कोड का साउंड मुझे कम चाहिए तो इसके लिए मैं क्या करूंगा इसके लिए गाइज हम थार्ड वाली टोन का जो साउंड कम कर देंगे मेरा कोड का साउंड भी अब कम हो चुका है तो यह हमारा सैक्ड श्टेप था इस प्रकार से अगर आम दो नमर से फिर सी निच जाएंगे तो यहां पर पैनल लिख हुआ है जो कि हमारे साउंड को लेफ्ट यह राइट में भीजता है रिवाब गाईज आप इसी प्रकार स आप से तीनों का एडिट कर सते हो यहां से रिवाब आपको चाही ओड़न थोड़ास क्रीवी ज्यादा बढ़ाना ध्याँ पते हैं डिए फुम्म वाला यहीनि हमारा सेक्ड नरी स्ट्रिंग लाइन हमारा इस परने अंग अनुए चलख अगले इस आपने का रिवाब बढ तो अब यह हमारा बन चुका है गाईज अब हमने स्ट्रिंग वी एडिट कर ली लेर बटन में तो हम फिर से इसको सेव कर लेते हैं यहां पर उसी नबर में से ताकि हमारा यह वारा एफेक्ट भी से हो जाए तो गाईज यह हमारा दो स्टैप थे जिसमें हमने फ़र्ष्ट म किया इसको भी लोग टैम प्रेस किया अब हम इसको इस फंक्शन बन को एक तैम में प्रेस करेंगे यह रहने धिसरी चनल में जाएंगे तो बमने एक वारी सको कड़ करना है हमारे यहाँ पर राथ टाकल को आपको और काूरास इसकोत यूबड देते हो क्या जिस जितनी जोर से आप किस को हैं प्रेस करते हैं उतना ही साँन ढींद जैसे इसक्व घयादा में प्रेस कर तो से περιगन आएंगे कोड मोड पर फ्रेस्पैट पंट्रोलर तो गाइस हम पर एफ्यक्ट देने के लिए देखिए अब यहाँ पर आता है सबसे पहले एकम पॉलियम अपका रिदम का बोलिम है अगर आप इसको कम करें तो आपका जो रिदम का साउंड है कम आएगा इस प्रकार से आप अपने सोंग के साथ अपने रिदम का बोलिम यहां से कम यह ज्याद कर सके हो तीन नमर से आएंगे यहां पर लिखाएगा रिवाब अपका इस रिवाब हमारा केसी वहीं आगया जो हमने पहले भी बताया आपको कि रूम वाला जो सिष्ट में रहता है वह अब तरी नमर से आगे जाएंगे तो यहां पर फिर से कोरस आता है इसको और से अलग लगता है जैसे हमारा इसको नोर्म अब आगे जाएंगे तो सबसे मेन तो यह मारा सिंगल ठोन था थोड़ा सा डिले वहां पर एकोडियर में दिया था लेकिन उस डिले में और इस डिल में अलग है वह हमारा थोड़ी लिद्धा यह वहां पूरे स्पीकर यानि जो साउंड आप्टपूट है उसका डिले अभी हमारे देले जीरो वन है तो हम इसक इको इफेक्ट वे आ रहा है बहुत भी प्यारा तो मैक्सम गाइज हम रखते हैं इसको लोंग पैने 14 या 13 पर अभी आपको लेफ्ट राइट नहीं सुने दे रहे हैं लेकिन जब आप इसको अपने खुद के कीबॉर्ड में एडिट करोगे तो आपको लेफ्ट राइट अलग अलग सुनाई देगा क्योंकि मेरी डिकोडिंग अभी मोनो में हो रही है स्टेरियो में नहीं है लोंग पैन वन हमने रख दिया है अभी इसकलाद आपको इकोड़ेक्ट साफ साफ पता लग रहोगा कि इस प्रकार से आ रहा है अपने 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 हिसाफ से आप किसी भी डिले को रख सेथे हूं यहां पर आपको मिलती है गाइस काफी धेर सारी डिले एफेक्ट तो मैक्सिम मैं अपने फोर्टिन में रख रहा हूं जो मेरा सदिंदा डिले है इसके वाद हमें एकजीट आ जाएंगे और फिर से हम स्टोर्ट पड़न को वहीं पर प्रेस कर देते हैं ती नमर में तो अगर हम कीबोड ओफ करें अब चाहिए ओन करें गाइस तो हमारा जो टोन है यहीं पर ही सेव रहता है मेरा 14 नमर बैंक है और तीन नमर टोन है तो मेरा वही टोन आएगा जो हमने अभी एडिट किया घृत जो गाइस इस प्रकार से आप किसी भी टोन को एडिट करना सीख सकते हो आप घर में बैठ कर किसी डोन को मोडिफाइ कीजिए दो टोन को मोडिफाइ किजिए यह तो को लेर कीजिए यह आप इड्वेंड करता है क्योंकि हो सकता है गाइस हमारी द्वार अबनाए तो गाइज सब्सक्राइब जूर कर लेना और किसी और प्रकार की जानकरी चाहिए हो तो हमारी चैनल को जूर सब्सक्राइब करके रखना ताकि आपको हमारी वीडियो का हर नोटिफिकेशन मिलता रहे तब तक के लिए बाई बाई